एक तो सच्चा तेरा नाम सच्चा परमेश्वर तेरा नाम सच्चा दुनिया की नेंद में तु सोया है इस तरह से परमात्मा के रस्ते पे जावेगा किस तरह से तेरा दिल दुनिया के खयालों से बेचैन है अपने उस सच्चे रब उस परमात्मा की तरफ को सोचने का तेरे पास वक्त नहीं इश्वर के बहुत से सहयोगी आज भी सब जगह दुनिया में घूमते हैं वे हमारे भीतर हमारे आसपास भी मौन होकर घूमते हैं लेकिन हमारे पास वो कान और वो आखे नहीं है उन्हें सुन सके या देख सके वो कान और आखे नहीं है हम देखते हैं तो दुनिया हम सुनते हैं तो दुनिया हमारा ख्याल दुनिया हमारी हद है ये दुनिया परदे हैं अंध्य पन के तो रूह कैसे देखे परदे हैं अंध्य पन के तो रूह कैसे देखे बेसाया नूर उसका संसार कैसे देखे परदे हैं अंध्य पन के तो रूह कैसे देखे बेसाया नूर उसका संसार कैसे देखे कहा शाहने ए लेला तुझ में कुछ खास तो नहीं है मजनू हुआ है पागल तु औरों से खुबसूरत तो नहीं है एक बाद शाहने लेला को रोक के कहा सुन तेरे पीछे मजनू क्यों पागल है तुझ में कोई खास बात तो है नहीं जैसी दूसरी औरते हैं ऐसी ही तु है लेला ने कहा चुप रहे वो आँख तेरे पास नहीं है मुझे मजनू की आँख से देख पर तेरे पास वो आँख नहीं है इश्वर को देखना है तो फरिष्टों की आँख चाहिए इश्वर को देखना है तो फरिष्टों की आँख चाहिए तेरी आँख दुनिया को है देखते तुझे आँख में रोशनी चाहिए जो उस प्रब पे शैदा है उनके लिए दुनिया की चमक दमक कुछ नहीं सिर्फ एक वो ही है उनके दिल में ये दुनिया और वो दुनिया उनके सामने कुछ नहीं तेरी रोख पे तो दुनिया ने अपना कबजा कर लिया है मेरी रोख पे फकत उस प्रब ने उस यार ने कबजा कर लिया है तु दुनिया के इश्क में है तु उस परमात्मा के इशक को क्या जाने तु मक्खी है गुड की गंदगी की तु शम्मा की लौ को क्या जाने तु सोया है प्रब की तरफ से जागा है दुनिया के बीच में तेरा जागना भी है ऐसा जैसे जागा है जेल के बीच में तेरे दिल के आईने पे तेरी उलजणों की धूल है मटी से अट गया है तू तू तो जन्नत के गुलशन का फूल है दुनिया की उलजणों ने तुझे बेचैन कर दिया है तुझे अपने परवर्दिगार से भी बे मुख कर दिया है तेरे दुनिया के दोस्त तेरे पौधों को गरम पानी देते तेरी पाकीजगे पवित्रता निर्मलता को खतम करते रूहानी मंडलों से तुझे गिरा देते शन भंगुर दुनिया के कामों ने तेरी अकल को हर लिया है चोरों उचकों ने तुझे अपना हमसफर कर लिया है शन भंगुर कामों ने तेरी अकल को हर लिया है चोरों उचकों ने तुझे अपना हमसफर कर लिया है जंगल है ख्यालों का, इससे निकलना मुश्किल है, जंगल है ख्यालों का, इससे निकलना मुश्किल है, रूहानी ख्यूशी मिले कैसे, जंगल से निकलना मुश्किल है, उल्टे ख्यालों ने तुझे, ऐसे फ्हसा लिया है, उल्टे ख्यालों ने तुझे, ऐसे फ्हसा लिया है, जैसे शैतान ने तेरे वास्ते परी का गुरूप बना लिया है, तु परी पे हुआ है शैदा, तु शैतान को नहीं जानता, तु ख्वाब की हालत में, शैतान को परी जान के उसकी कौली भरे है, तु हकीकत को नहीं जानता, जब ख्वाब तूटता है, अफसोस तु करता है, अफसोस नफस तेरा परच्षाईयों का पीछा करता है, ख्वाब में परी से लिप्टा, जागा तो है शर्मिंदा, क्या क्या करम कराता है आदमी से ख्वाब में परी से लिप्टा, जागा तो है शर्मिंदा, क्या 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 करम कराता है आदमी से, उसका ख्याल गंदा, उड़ता पंच्छी गगन में धरती पे है परच्षाई, तेरी रूह उड़ती है कहीं, तेरा जिस्म तो है एक परच्षाई, दुनिया पंच्छी की छाया, तु जिसके पीछे भागता है, ठक के न गिरे जब तक, आखरी दम तक भागता है, परच्षाई पे तीर मारे, तेरा तरकस हो गया खाले, एक एक सांस जाती रही, एक एक सांस जाती रही, हुआ जिस्म सांसों से खाले, फिरता है दिशाहीन तू, कब तक ऐसे फिरेगा, परच्षाईयों से मुक्ती मिलेगी, जब गुरु के चल्णों पे तू गिरेगा, गुरु की आज्या का पालन कर, ये नियम है सच को पाने का, गुरु की आज्या का पालन कर, ये नियम है सच को पाने का, ये ही है मार्ग दर्शन और मार्ग है प्रभ तक जाने का वक्त के गुरू की तु सुन पिछलों का कर अदब तू मत काठ बात गुरू के मत बन बे अदब तू वक्त गुरू है इश्वर का बंदा वक्त गुरू है इश्वर का बंदा वो है प्रभ की अपनी परच्छाई दुनिया के लिए वो मरे जैसा परमात्मा में सदा जीवित वो देता है दिखाई जल्दी करो वक्त गुरू को मजबूती से पकड़ लो वहे आफ़त जो बाद मरने के यकीनन आने वाली है उस आफ़त से निकलने के लिए निजात पाने के लिए मजबूती के साथ गुरू को पकड़ लो यानि गुरू की आज्या का पालन करते हुए सच्चाई साधना आराधना और इबादत और परमात्मा की राह में लग जाओ तेरा दिल सूखे पत्ते की तरहा हवा में उड़ रहा है इसलिए तुझे हर आदमी अशान्त दिखाई दे रहा है मेरी आँखों से देख हर वस्तु में उस परमात्मा का नूर चमकता है हर आँख में हर माथे पे उसका नूर दप दप दमकता है तु देख कितनी रोहें फरिष्टों जैसी बन गई है तु देख कितनी रोहें फरिष्टों जैसी बन गई है मत देख कितनी रोहें शैतान बन गई है ये आत्मा है बांसरी उस प्रभ का गीत गातू वो सुनता है करीब से उसको जरा सुना तू क्या तुम नहीं जानते रोशनी की ये लंबी परचाईयां क्या है ये हैं सत्पुरक ये संत हैं वो रोशनिया ये रब की ही हैं परचाईया परमात्मा की घाटी में गुरु के बिना न जाना परमात्मा की घाटी में गुरु के बिना न जाना ठोकर पड़ेंगी खानी, वापस पड़ेगा आना गुरु है जगत का सूरज, जा उसका हाथ पकड़ ले ये दुनिया है अंधी और छलावा, जा तु सचका साथ पकड़ ले परमात्मा के घर की तरफ, जाते वक्त तुझको अगर ईरशा मिले तो इसे शैतानी बिगन समझना, तु इससे हर गिजना मिलना अगर ये तुझे रास्ते में मिले इरशा, चिड़, जलन, जिस दिल में है उसी को जलाती है बागे जन्नत को जलाके, राक उड़ाके ले जाती है ईश्वर की राह में द्वेश से बढ़के कोई हानी नहीं इरशा से जिसका सामना ना हुआ, उससे ज़्यादा कोई नसीब वाला नहीं साध्वों की सहेली निंदा उनके संग रहने लगी किसी के सिर पे चड़ जाती और किसी के कदमों में रहने लगी साध्वों की बुराई ना करना साध्वों के अपनी आँखों को मेला ना बनाना लाख बुराई हैं तुझ में फिर भी तु पवित्र है पाक है फुलसंदे वाले बाबा कहीं तुझ में प्रभ की जोती का निवास है फुलसंदे वाले बाबा कहीं तुझ में प्रभ की जोती का निवास है फुलसंदे वाले बाबा कहीं तुझ में प्रभ की जोती का निवास है एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा झार नाम सच्चा प्रभ कर में झार नाद गे, क defensive प्रभ की जोती का तू समय कि जो प्रभ कुप यान झाल झाल